Hello everyone and welcome back to my channel Learner's Hub. तो आज जो हम लोग novel डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है Kanthapura, जो कि एक इंडियन राइटर Raja Rao के द्वारा लिखा गया है। सो देखिए, इस novel को ना ईयर 1929 में इसे लिखा गया, यानी जब Raja Rao सिर्फ 21 साल के थे तो तब उन्होंने इस novel को लिखा था और फिर ईयर 1938 में इस novel को पब्लिश किया गया। और अब बात कर ले इस novel के सेटिंग और इसके मेन थीम की, तो इस novel को ना साउथ इंडिया के मैसूर स्टेट में मौजूद एक छोटे से गांव Kanthapura में इसे सेट किया गया है और ये novel फ्रीडम स्ट्रगल के थीम से मेनली डील करता है, यानी ये गांधी जी के उन नेशनलिस्ट मूवमेंट को और उनके फ्रीडम स्ट्रगल को दिखाता है जो कि उन्होंने ईयर 1990 से लेकर ईयर 1930 के बीच में उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किए थे। और इसके साथ ही ये novel हमें उन विलेजेस की एक पिक्चर को दिखाने की कोशिश करता है जो कि गांधी जी के teaching से और उनके फ्रीडम स्ट्रगल के नेशनलिस्ट मूवमेंट से प्रभावित होकर या इन्फ्लुएंस होकर वो अपने ट्रेडिशनल सिस्टम में एक चेंज लाते हैं और उनकी इस फ्रीडम स्ट्रगल में एकजुट होकर एक साथ उनकी मदद करने की कोशिश करते हैं। तो अब देखिए, इस वीडियो को डायरेक्टली शुरू करने से पहले ना मैं आप लोगों को इस novel के कुछ मेजर कैरेक्टर्स से इंट्रोड्यूस करवा देना चाहता हूँ, ताकि आगे चलकर आप लोगों को कोई कंफ्यूजन ना हो और ये novel आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। So now starting with the first character, इस novel के सबसे पहली कैरेक्टर का नाम है अचक्का। सो देखिए, ये अचक्का जो है ना, ये एक्चुअली एक बुजुर्ग ब्राह्मण महिला या औरत होती हैं जो कि इस novel में वो हमें अपने गांव के एक पास्ट के इवेंट या हैपनिंग के बारे में एक स्टोरी सुनाती है, जिसमें कि उन्होंने और उनके साथ बाकी के गांव वालों ने उन्होंने सब एक साथ मिलकर उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ एक युद्ध लड़ा था या एक आंदोलन लड़ा था। तो ये अचक्का इस novel में ये हमारी नरेटर हैं जो कि हमें इस स्टोरी को नरेट करके सुनाने वाली हैं। फिर इस स्टोरी के दूसरे मेन कैरेक्टर का नाम है मूर्ति। सो देखिए, मूर्ति जो है ना, ये एक्चुअली एक यंग नौजवान ब्राह्मण व्यक्ति होता है जो कि इस स्टोरी का मेन कैरेक्टर या प्रोटैगनिस्ट भी है। तो ये मूर्ति रिसेंटली जब अपने गांव को छोड़कर वो शहर पढ़ने के लिए जाता है, तो शहर जाकर वो गांधी जी के आइडियाज़ से, उनके नेशनलिस्ट मूवमेंट से और उनके फ़िलॉसफी से इंस्पायर होकर ये मूर्ति जब अपने गांव में वापस लौटता है ना, तो ये यहाँ पर भी ये एक एक्टिविस्ट बनकर वो गांव में मौजूद कास्ट सिस्टम के खिलाफ वो आवाज़ उठाता है। फिर वो फॉरेन गुड्स और क्लोथ्स को भी बैनिश करने की या उनका बहिष्कार करने की बात करता है और इसके साथ ही वो गांधी जी के तरह ही वो एक छोटे स्केल पर वो Kanthapura में नेशनलिस्ट मूवमेंट को भी ऑर्गेनाइज करता है।
फिर स्टोरी की अगली जो कैरेक्टर है उनका नाम है रंगम्मा। सो ये रंगम्मा जो है ना, ये बेसिकली एक चाइल्डलेस विडो वुमेन होती हैं, जो कि इस स्टोरी में वो मूर्ति का काफ़ी साथ देती हैं उसके इस फ्रीडम मूवमेंट की लड़ाई को आगे बढ़ाने में। और इसके साथ ही ये रंगम्मा एक काफ़ी पैसे वाली और पढ़ी लिखी लेडी होती हैं, जिससे कि गांव वाले काफ़ी रिस्पेक्ट करते हैं। फिर स्टोरी के नेक्स्ट कैरेक्टर का नाम है भट्टा, जो कि इस स्टोरी का एक तरह से विलन है। सो देखिए भट्टा जो है ना, ये एक्चुअली एक काफ़ी वेल्दी ज़मींदार या बिजनेसमैन होता है, जो कि लोगों को पैसे लोन देकर वो उनसे काफ़ी हाई रेट पर इंटरेस्ट चार्ज करता या ब्याज लेता, और इसके साथ ही वो लोगों को सोशली एक्सप्लॉइट भी करता। तो ये भट्टा एक तरह से उन ब्रिटिश गवर्नमेंट का ही एक इनडायरेक्ट एजेंट होता है, क्योंकि ये नहीं चाहता कि उनके गांव में जो ये कास्ट सिस्टम जो ट्रेडिशनल तरीके से चल रहा है वो कभी ख़त्म हो, क्योंकि इससे उसका बिजनेस ठप पड़ जाएगा या बंद हो जाएगा। फिर स्टोरी का अगला जो कैरेक्टर है उसका नाम है बड़े खां, जो कि इस स्टोरी में वो एक मुस्लिम पुलिस वाला होता है। और इस बड़े खां को एक्चुअली उन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ही अपॉइंट किया होता है ताकि ये कांथापुर के लोगों पर नज़र रख सके और उनकी फ्रीडम मूवमेंट पर एक तरह से रोक लगा सके और उन्हें काबू कर सके। फिर इस स्टोरी के नेक्स्ट जो कैरेक्टर हैं उनका नाम है पटेल रंगे गौड़ा, जो कि इस स्टोरी में कांथापुर के विलेज के एक तरह से मेयर या मुखिया की तरह होते हैं और गांव में इनकी इजाज़त के बगैर कुछ भी होना पॉसिबल नहीं होता है। और इसके साथ ही जब इस पटेल रंगे गौड़ा को गांधी जी के फ्रीडम मूवमेंट के बारे में पता चलता है तो वो भी फिर मूर्ति की मदद करने लगते हैं उसकी इस फ्रीडम मूवमेंट को या आंदोलन को आगे बढ़ाने में। और अब फाइनली इस novel का लास्ट जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है उसका नाम है रचना कूली। सो देखिए आप लोग इस रचना के नाम से कंफ्यूज मत हो जाइएगा, क्योंकि ये रचना एक्चुअली एक आदमी है। सो नाउ ये रचना कूली जो है ना, ये एक्चुअली एक पराया या एक कूली होता है, यानी ये एक लो कास्ट का लेबर या मजदूर होता है, जो कि पहले एक कॉफ़ी एस्टेट में काम किया करता था, बट जब उसे वहाँ से निकाल दिया गया तो वो फिर मूर्ति के साथ मिलकर वो भी उसके आंदोलन में साथ देने लगा। तो कुछ और भी माइनर कैरेक्टर्स हैं इस novel में, जिससे कि हम लोग इस स्टोरी के दौरान डिस्कस करेंगे। तो चलिए अब ये तो हो गया इस स्टोरी से रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा novel है Kanthapura, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो इसके स्टोरी की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि अचक्का नाम की एक बूढ़ी ब्राह्मण औरत, जो कि इस स्टोरी की नैरेटर भी हैं, तो ये अचक्का अपने पड़ोस के किसी नेबर से वो ये बता रही होती है कि कैसे कुछ ही समय पहले उसके गांव वाले एक फ्रीडम मूवमेंट को लड़ रहे थे और कैसे उसके गांव वाले सब एक साथ मिलकर वो अपने छुआछूत और अपने भेदभाव को भुलाकर वो सभी अंग्रेज़ों के खिलाफ आज़ादी के लिए जंग लड़ रहे थे। तो ये अचक्का अपने इस कहानी की शुरुआत में ही वो सबसे पहले तो हमें ये बताती हैं कि कांथापुर जो गांव है ना, तो वहाँ के लोग अपने कास्ट सिस्टम को काफ़ी स्ट्रिक्टली या रिजिडली फॉलो किया करते थे और इसके साथ ही वो लोग अपने धर्म से रिलेटेड सभी तरह के मान्यताओं के और विश्वास के बिल्कुल पक्के थे। फिर अचक्का हमें उस गांव की एक देवी के बारे में बताती हैं जिन्हें कि कंचम्मा देवी कहा जाता है और ऐसा माना जाता है कि कई बार कंचम्मा देवी ने उनके गांव वालों की राक्षसों से और बुरी शक्तियों से रक्षा की होती है और वो उन्हें प्रोटेक्ट करती हैं। फिर इसके तीसरे पॉइंट में अचक्का हमें उस गांव के लोगों के बारे में और उनके एक डिविजनल स्ट्रक्चर के बारे में बताती हैं। तो ये अचक्का हमसे कहती हैं कि गांव का जो सबसे अच्छा रीजन होता था ना, तो वहाँ पर पढ़े लिखे ब्राह्मण लोग रहा करते थे। फिर उसके बाद जो एवरेज टाइप की लोकेलिटी हुआ करती थी तो वहाँ पर आर्टिशियंस, वीवर्स और किसान लोग रहा करते थे। और फिर गांव के सबसे पिछड़े या ख़राब क्षेत्र में शूद्र या पराये जाति वाले लोग रहा करते थे। और इतने स्ट्रिक्ट कास्ट सिस्टम को फॉलो करने के बावजूद भी जब कभी भी उस गांव में कोई फेस्टिवल होता तो उस पर्टिकुलर दिन सभी लोग अपने भेदभाव को भुलाकर वो आपस में एक साथ इंटरैक्ट करते। तो अब इतना सब कुछ उस कांथापुरा गांव के बारे में बताने के बाद अब यहाँ से अचक्का अपने मेन स्टोरी की शुरुआत करती हैं। तो अब सबसे पहले तो अचक्का हमसे मूर्ति नाम के एक यंग नौजवान ब्राह्मण व्यक्ति के बारे में वो हमसे बात करती हैं, जो कि हाल ही में वो शहर से अपनी पढ़ाई को पूरा करके वो अपने गांव वापस लौटा है। तो अब देखिए मूर्ति जो है ना, ये जब अपने गांव को छोड़कर ये शहर पढ़ने के लिए जाता है ना, तो तब वहाँ पर ये मूर्ति गांधी जी के फ़िलासफ़ीज़ को और उनके वर्क्स को पढ़कर ये उनसे काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर होता है और वो फिर उनके फ्रीडम स्ट्रगल को देखकर वो उनसे इतना ज़्यादा प्रभावित या इन्फ्लुएंस हो जाता है कि शहर से वापस लौटने के बाद वो फिर अपने गांव में भी वो ऊंच नीच और कास्ट सिस्टम के खिलाफ आवाज़ उठाता है और वो उनसे ये भी कहता है कि हम सभी को एक साथ मिलकर हमें अंग्रेज़ों के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। फिर इसके अलावा वो उनसे ये भी कहता है कि हमें अंग्रेज़ों के द्वारा बनाई गई कपड़ों को और उनकी चीज़ों को नहीं खरीदना चाहिए और हमें अपने कपड़ों को हमें स्वयं खुद बनाकर पहनना चाहिए। और लास्टली वो उनसे ये भी कहता है कि हमें अनटचेबिलिटी को या छुआछूत को एबॉलिश कर देना चाहिए या उसका बहिष्कार कर देना चाहिए ताकि हम सब एकजुट होकर एक साथ हम अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ सके।
तो अब एक दिन मूर्ति को ऐसे ही उसे एक जगह एक ज़मीन में उसे एक आधा दबा हुआ शिवलिंग मिल जाता है, जिसे कि वो फिर पूरी तरह से बाहर निकालकर वो उसे गांव में एक जगह पर स्थापित करवा देता है, जिसके बाद फिर उस शिवलिंग के चारों ओर गांव वाले मिलकर वो एक मंदिर बनवा देते हैं और वो मंदिर फिर उस गांव का सेंट्रल पॉइंट बन जाता है, जहां पर फिर सारे स्पिरिचुअल सेरेमनीज होने लगते हैं, पूजा पाठ होने लगते हैं और वो फेस्टिवल्स का एक हब बन जाता है। तो अब कुछ समय के बाद मूर्ति फिर क्या करता है, वो गांव वालों से ये कहता है कि वो इस मंदिर में वो एक हरि कथा करवाना चाहता है, जिसमें कि भगवान शिव और भगवान विष्णु की एक कथा सुनाई जाएगी। बट वो फिर उनसे ये भी कहता है कि इस हरि कथा को करवाने के लिए उसे कुछ पैसों की या डोनेशन की ज़रूरत पड़ेगी, ताकि वो सबसे बेस्ट हरि कथा सुनाने वाले व्यक्ति को वो इस हरि कथा में बुला सके। बट अब जिस दिन ये हरि कथा हो रही होती है ना, तो मूर्ति के कहने पर वो हरि कथा सुनाने वाला व्यक्ति जिसका नाम जया रामाचर होता है, तो वो क्या करता है, वो सबसे पहले तो वो लोगों को भगवान विष्णु और भगवान शिव की कथा और भजन सुनाता है। बट फिर थोड़ी देर बाद में वो लोगों को गांधी जी के बारे में बताने लगता है कि कैसे गांधी जी एक सन्यासी के भांति हैं, जो कि इंसान के रूप में वो भगवान का अवतार हैं, जो कि लोगों की मदद करने के लिए और उन्हें अंग्रेज़ों की गुलामी से आज़ाद कराने के लिए वो इस धरती पर आए हैं। बट अब वहाँ के पुलिस वालों को जब ये पता चलता है कि हरि कथा के नाम पर मूर्ति लोगों के बीच में पॉलिटिकल प्रोपागेंडा चला रहा है, तो मूर्ति को वार्निंग देकर तुरंत उस हरि कथा को वहीं बंद करवा दिया जाता है। और फिर बाद में जब गांव के बाकी के ब्राह्मणों को और लोगों को ये पता चलता है कि मूर्ति खुद एक ब्राह्मण होकर वो उनके कास्ट सिस्टम को रिमूव करना चाहता है और वो वहाँ पर लोगों के बीच में इक्वलिटी लाना चाहता है, तो ये सब सुनकर भट्टा नाम का एक काफ़ी वेल्दी ज़मींदार या बिजनेसमैन वो ये डिसाइड करता है कि वो बाकी के ब्राह्मणों के साथ मिलकर वो एक ग्रुप बनाएगा ताकि वो मूर्ति के खिलाफ आवाज़ उठा सके और वो स्वामी नाम के एक पावरफुल रिलीजियस लीडर के पास जाकर वो उनसे मूर्ति के खिलाफ कंप्लेन कर सके। तो अब उस रिलीजियस लीडर स्वामी जी को जब ये पता चलता है कि मूर्ति खुद एक ब्राह्मण होकर वो उनके कास्ट सिस्टम को पॉल्यूट कर रहा है और वो खुद छोटी जाति के लोगों को काम कर रहा है, जैसे कि लोगों की लाशों को या उनकी डेड बॉडी को कैरी करना और बाकी छोटे तरह के काम कर रहा है, तो गुस्से में आकर स्वामी जी मूर्ति और उसके पूरे परिवार को वो ब्राह्मण समाज से बाहर निकाल देते हैं या उन्हें एक्सकम्युनिकेट कर देते हैं, जिसकी वजह से जब मूर्ति की माँ नरसम्मा को ये पता चलता है तो उन्हें एक सदमा लग जाता है और उनकी फिर हिमावती नदी के पास ही मृत्यु हो जाती है या वो मर जाती हैं। तो अब मूर्ति की माँ नरसम्मा के डेथ के बाद मूर्ति फिर क्या करता है, वो नरसम्मा नाम की एक एडुकेटेड विडो लेडी के साथ मिलकर वो फ्रीडम स्ट्रगल के लिए काम करने लगता है। और ये रंगम्मा वैसे तो ये काफ़ी पढ़ी लिखी, पैसे वाली और सॉफ्ट टाइप की लेडी होती है, बट इसके साथ ही वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग और पॉलिटिकली एक्टिव भी होती है।
जो कि गांधी जी के ओपिनियन से और उनके आइडियाज़ से इंस्पायर होकर ये अपने बड़े से घर में वो गांधी जी के चरखों की और उनके बुक्स की एक ढेर लगा देती है, ताकि इन चीज़ों को वो लोगों के बीच बांटकर वो लोगों को अपने साथ फ्रीडम स्ट्रगल के मूवमेंट में शामिल कर सके। अब इसके बाद फिर आगे क्या होता है, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थे ना, ये बड़े खां नाम के एक पुलिस ऑफिसर को वो उसे कांठापुर में असाइन कर देते हैं या वो उसे वहाँ पर इंस्टॉल करवा देते हैं, ताकि बड़े खां वहाँ के लोगों पर एक नज़र रख सके और उनके फ्रीडम स्ट्रगल के मूवमेंट को काबू कर सके। सो बड़े खां जब कांठापुर में रहने के लिए आते हैं तो मुस्लिम होने की वजह से कोई भी उन्हें गांव में रहने के लिए जगह नहीं देता है और पटेल रंगे गौड़ा तो उन्हें वहाँ से गुस्से में भगा ही देते हैं। तो अब बड़े खां फिर क्या करते हैं, वो वहाँ पास में ही मौजूद एक कॉफ़ी स्टेट जिसे कि स्केफिंगटन कॉफ़ी स्टेट कहा जाता है, तो वो उस कॉफ़ी स्टेट के मालिक जिन्हें साहिब कहा जाता था, तो वो उनके पास पहुँच जाते हैं और फिर उस कॉफ़ी स्टेट के मालिक साहिब फिर जाकर वो बड़े खां को एक कुटिया में या एक हट में रहने के लिए जगह देते हैं। सो अब इस स्टोरी में फिर आगे क्या होता है, मूर्ति अब धीरे-धीरे करके वो लोगों को इस बात के लिए कन्विंस करने लगता है कि वो अपने कपड़े खुद बनाएं, वो विदेशी चीज़ों का बहिष्कार करे, नॉन वायलेंस या अहिंसा को अपनाएं। और इसके साथ ही वो अपने गाँव वासियों से ये भी कहता है कि इस छुआछूत में कुछ नहीं रखा है, अगर हम इसी तरह से आपस में ही लड़ते रहें तो हम अंग्रेज़ों का मुकाबला कैसे करेंगे। तो इसीलिए वो उन्हें एक साथ एकजुट होने की भी सलाह देता है। तो अब मूर्ति के इन आइडियाज़ से और उसके उन बातों से लोग धीरे-धीरे करके वो मूर्ति से इंस्पायर होने लगते हैं और उसके साथ जुड़ने लगते हैं। तो अब इसी तरह से एक दिन वासुदेव नाम का एक ब्राह्मण व्यक्ति मूर्ति के बातों से इंस्पायर होकर वो उसे स्केफिंगटन कॉफ़ी एस्टेट में आने के लिए इनवाइट करते हैं, ताकि वहाँ पर वो उन कूली या लेबरर्स के बीच आकर वो उनके बीच अवेयरनेस या जागरूकता फैला सके कि किस तरह से उनके मालिक उन्हें एक्सप्लॉइट कर रहे हैं और कैसे देश को अभी उनकी सख्त ज़रूरत है इस आज़ादी के आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए। तो देखिए, ये पराए या फिर ये जो कूली लोग थे ना, तो इन्हें उस कॉफ़ी एस्टेट के मालिक काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर या एक्सप्लॉइट किया करते थे और दिन भर की मेहनत के बाद वो उन्हें बहुत ही कम सैलरी या पगार देते थे। और इतना ही नहीं, उस कॉफ़ी एस्टेट के मालिक उन्हें पनिश भी करते थे और उन्हें शराब पीने के लिए एनकरेज करते थे, जिसकी वजह से वो शराब पीने के आदी होते जा रहे थे। तो अब मूर्ति जब उन कूली लोगों के बीच या उन लेबरर्स के बीच वो अवेयरनेस या जागरूकता फैलाने के लिए गए होते हैं, तब वहाँ पर बड़े खां आकर वो मूर्ति को पीटने लगते हैं, जिसकी वजह से कूली लोगों को ये देखकर फिर काफ़ी गुस्सा आ जाता है और वो बड़े खां के खिलाफ भिड़ जाते हैं, जिसके बाद फिर कई सारे कूलियों को काम से बाहर निकाल दिया जाता है और जिसमें कि रचना नाम का एक कूली सबसे मेजर इम्पॉर्टेंट रोल को प्ले करता है।
तो अब इस पूरे इंसिडेंट को देखने के बाद मूर्ति को बहुत ही ज़्यादा दुख होता है, क्योंकि वो खुद तो वो नॉन वायलेंस को प्रमोट कर रहा होता है, बट उसके फॉलोअर्स वायलेंस का इस्तेमाल कर रहे थे। तो इस पूरे घटना की जिम्मेदारी को या रिस्पॉन्सिबिलिटी को वो अपने सर लेकर मूर्ति एक मंदिर में जाकर वो तीन दिन का उपवास या फास्ट रखता है, जस्ट लाइक गांधी जी। और मूर्ति के इस तीन दिन के उपवास के दौरान रंगम्मा के बूढ़े पिता रामाकृष्णा और रंगम्मा की एक बहन की बेटी जिसका नाम रत्ना होता है, तो ये दोनों उस दौरान मूर्ति की देखभाल कर रहे होते हैं उस तीन दिन के उपवास के दौरान। तो अब इस तीन दिन के फास्टिंग या उपवास के बाद मूर्ति फिर उस गांव के एक सबसे पावरफुल व्यक्ति जिसका नाम पटेल रंगे गौड़ा होता है, तो वो उनके पास पहुंचता है और वो फिर उनके साथ मिलकर वो उस गांव में एक लोकल कांग्रेस कमेटी को एस्टैब्लिश करता है, जिसमें कि रंगम्मा, पटेल रंगे गौड़ा, कूली रचना और सीनू नाम का एक व्यक्ति इस कमेटी के सबसे इम्पॉर्टेंट मेंबर्स घोषित किए जाते हैं। तो अब इस कमेटी को एस्टैब्लिश करने के बाद मूर्ति फिर खुद वो उन सभी छोटे बड़े लोगों के घर जाकर वो उन्हें गांधी जी के इस आंदोलन के बारे में बताने लगता है। और इतना ही नहीं, वो उन लोगों को मुफ्त में चरखा भी बांटता है ताकि इस चीज़ से प्रेरित होकर वो इस फ्रीडम स्ट्रगल के मूवमेंट को ज्वाइन कर ले। तो अब इसी दौरान ब्रिटिश गवर्नमेंट को जब ये पता चलता है कि मूर्ति नेशनलिस्ट मूवमेंट को ऑर्गेनाइज कर रहा है और वो लोगों को उनके खिलाफ भड़का रहा है, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट फिर क्या करते हैं, वो मूर्ति को और गांव के और सोलह लोगों को एक साथ पकड़कर वो उन्हें अरेस्ट कर लेते हैं। बट फिर बाद में ब्रिटिश गवर्नमेंट उन सोलह लोगों को तो छोड़ देती है, बट वो मूर्ति को रिहा नहीं करती है। सो नाउ ये रंगम्मा जो थी ना, ये वैसे तो वो उस मूर्ति की बेल या उसकी रिहाई करवा रही होती है, बट ये मूर्ति खुद ही वो पहले तो रंगम्मा से इस बात के लिए मना कर देता है, बट फिर बाद में जब और लोगों के कहने पर मूर्ति इस चीज़ के लिए राज़ी भी हो जाता है, तब ब्रिटिश गवर्नमेंट उसकी रिहाई को मना करके वो मूर्ति को तीन महीने की सज़ा सुना देती है। तो इस स्टोरी में फिर आगे क्या होता है, ये मूर्ति जब तीन महीने के लिए वो जेल के सलाखों के पीछे चला जाता है ना, तो तब उस समय पटेल रंगे गौड़ा और रंगम्मा ये दोनों मिलकर ये उस आज़ादी के आंदोलन का कमांड अपने हाथों में संभाल लेते हैं और रंगम्मा फिर खुद वो गांव की औरतों की लीडर बन जाती है और वो उनके अंदर देशभक्ति की आग को भरने लगती है। उन्हें झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और राजपूताना प्रिंसेस सरोजनी नायडू की कथाओं को सुनाकर वो उन महिलाओं के अंदर एक नया जोश भरने का काम करती हैं। तो अब तीन महीने के बाद मूर्ति को जब जेल से रिहा कर दिया जाता है, तब सभी लोग फिर उसका किसी हीरो की तरह स्वागत करते हैं और वो लोग फिर सब मिलकर वो लोग और तेज़ी से वो अपने उस फ्रीडम स्ट्रगल के मूवमेंट में आगे बढ़ते हैं। और अब इसी दौरान फिर गांधी जी भी अपने सॉल्ट मार्च को या नमक सत्याग्रह को शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से सभी लोग फिर उसमें काफ़ी बढ़ चढ़कर उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। बट अल्टीमेटली जब गांधी जी को सॉल्ट लॉ ब्रेक करने के लिए उन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है, तब मूर्ति फिर खुद वो टोडी शॉप्स और टोडी ट्रीज के खिलाफ वो एक एक्टिव मूवमेंट या सत्याग्रह को शुरू करता है। तो देखिए, टोडी शॉप्स यानी शराब खाने या शराब की दुकान और टोडी ट्रीज यानी पाम ट्रीज जिसके जूस को एक्सट्रैक्ट करके शराब बनाए जाते हैं। तो अब मूर्ति उन शराब खानों के खिलाफ और उन पाम ट्रीज के खिलाफ वो एक मूवमेंट को शुरू कर देता है, जिसमें कि वो रचना कुली जिसने कि मूर्ति को बड़े खां के अटैक से बचाया होता है, तो वो इसमें सबसे आगे रहता है। बट अब पुलिस को जब ये पता चलता है कि वो लोग शराब खानों को बंद करवा रहे हैं और वो पाम ट्रीज़ को या टॉडी ट्रीज़ को काट रहे हैं, तो पुलिस फिर 137 लोगों को पकड़कर वो उन्हें गिरफ्तार कर लेती है। बट इसके कुछ हफ्तों बाद मूर्ति और उसके साथी लोग फिर से ऐसा ही काम करते हैं, जिसके बाद फिर पुलिस गुस्से में आकर वो मूर्ति, रंगम्मा और रत्ना इन तीनों को काफ़ी सीवियरली इंजर कर देती है। बट फिर भी ये लोग अपने फ्रीडम स्ट्रगल के मूवमेंट पर ही टिके रहते हैं और ये गांधी जी के आग्रह पर या उनके कहने पर ये लोग टैक्स देने से भी मना कर देते हैं। तो अब इस नॉवल के फिर लास्ट में क्या होता है, पुलिस फिर मूर्ति को, रंगम्मा को और पटेल रंगे गौड़ा को वो उन्हें पकड़कर अरेस्ट कर लेते हैं और ब्रिटिश गवर्नमेंट फिर गांव वालों की ज़मीन को और उनके खेतों को वो ऑक्शन करके वो उन्हें बॉम्बे के लोगों को बेचने लगती है। और इतना ही नहीं, पुलिस वाले फिर गांव वालों को काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर करने लगते हैं और वो उन पर काफ़ी वायलेंटली अटैक भी कर देते हैं, जिसकी वजह से फिर सभी गांव वाले अपनी जान बचाते हुए वो इधर उधर बिखर जाते हैं। And most of the people तो अपने गांव को खुद ही वो आग लगाकर और उस भट्टा के घर को भी आग लगाकर वो काशीपुर नाम के एक दूसरे गांव की तरफ चले जाते हैं, जहां पर उन्हें फिर पिलग्रिम्स ऑफ महात्मा के नाम से वेलकम किया जाता है। और इस पूरे इवेंट के फिर एक साल बाद या चौदह महीने बाद अचक्का, जो कि स्टोरी के नरेटर हैं, वो इस पूरे इवेंट के बारे में वो अपने किसी पड़ोस को या नेबर को इसके बारे में बता रही होती हैं। और अब रही बात उनके लीडर्स की, तो मूर्ति को कुछ समय के बाद उसे जेल से रिहा कर दिया जाता है, बट वो अब गांधी जी को छोड़कर वो जवाहरलाल नेहरू जी को फॉलो करने लगता है, क्योंकि उसके हिसाब से गांधी जी कुछ ज़्यादा ही अंग्रेज़ों के सामने झुक रहे थे और उन्होंने इतने खून खराबा होने के बावजूद भी उन्होंने वाइस रॉय लॉर्ड इरविन के साथ पीस ट्रीटी का समझौता किया था, जो कि मूर्ति को काफ़ी निराश कर देता है। इसीलिए वो गांधी जी को छोड़कर वो नेहरू जी के फॉलोअर बन जाते हैं और वो फिर बॉम्बे चले जाते हैं, ताकि वहाँ पर वो उनके लीडरशिप में या उनके नेतृत्व में वो देश को आज़ाद करा सके।
और अब रही बात रंगम्मा और पटेल रंगे गौड़ा की, तो रंगम्मा अभी भी जेल में है और पटेल रंगे गौड़ा सिर्फ एकमात्र ऐसा व्यक्ति होता है जो कि जेल से निकलने के बाद वो वापस अपने गांव कांतापुरा जाता है और वहाँ पर वो ये देखता है कि पूरे गांव को तबाह कर दिया गया है और अब उनकी ज़मीन पर बॉम्बे के लोग अपने घर बनाकर रह रहे होते हैं। तो इस तरह से ये novel ख़त्म होता है और ये novel हमें ये बताता है कि कैसे हमारे जो एंसेस्टर्स थे उन्होंने फ्रीडम स्ट्रगल के लिए फ़ाइट किया था। तो इस तरह से स्टोरी ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.